पंजाब में छे साल की बच्ची की रेप के बाद हत्या जाओडेकर ने तेजस्वी राहुल पर बोला हमला पंजाब के होशियारपुर जिले में 6 साल की बच्ची से कथित बलातकार और हत्या के मामले में केंद्रे मंत्री प्रकास जावडेकर ने कॉंग्रिस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि टांडा गाउं में बिहार के दलित प्रवासी मजदूर की 6 साल की बेटी के साथ दुष्कर हुआ और बाद में उसे मार दिया गया। जो हात्रस और बाकी जगए जाते थे उनसे मैं पूछना चाहता हूं कि राहुल और प्रियंका गांधी टांडा क्यों नहीं जाते। राजस्थान में 10 जगए बलतकार की घटना हुई वहां क्यों नहीं जाते। आपको बता दे कि इस मामले में मुख्यमंतरी अमरिंदर सिंग ने पुलिस जांस के आदेज दिये हैं। जावडेकर ने कहा कि हम तेजस्वी यादों से भी मांग करते हैं कि बिहार की बेटी के साथ अत्याचार पर चुप रहने वालों के साथ वो बिहार का प्रचार करते हैं। कैसे चलेगा इस पर कॉंग्रेस नेता जैवीर सेलगीर ने कहा है कि प्रकास जावडेकर जी इधर उधर की बाते ना करें सिर्फ एक प्रशन का उत्तर दें जब भी इस देश में बलतकार जैसी घटना होती है तो बीजेपी और बीजेपी का साशनकाल पीरता-पीरता के परि करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें